हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। जैसे जैसे सर्दियाँ आती हैं वैसे वैसे सर्दियों में गर्म चीज़ों को खाने का प्रचलन बढ़ जाता है। इन्हीं गर्म चीज़ों में से एक चीज़ है हल्दी। आज मैं बना रही हूँ आपके साथ haldi ke laddu, जिसमें मैं डिफरेंट डिफरेंट टाइप के मेवे डालकर इसे और टेस्टी बनाने की कोशिश करूँगी, ताकि आप और आपके बच्चे, आपका परिवार इसे सर्दियों में खूब इंजॉय करें। हल्दी को मैंने कद्दूकस कर लिया है और इसे बड़े ग्रेटर से कद्दूकस कीजिए आप। इस तरह से मोटे कद्दूकस से कद्दूकस करने से ये बहुत ही क्रिस्पी बनती है। कद्दूकस करने के बाद शुरू करते हैं एक और प्रोसेस। यहाँ पे मैंने लिए हैं बादाम, दो बड़े चम्मच मैंने ली है सौंफ, इसी के साथ मैंने ली है दो छोटे चम्मच काली मिर्च और चार इलायची। सारी चीज़ों को पीस के मैं इसका पाउडर तैयार करूँगी। इसी पाउडर को हम यूज़ करेंगे। ये देखिए दरदरा पाउडर तैयार कर लिया है मैंने। चलते हैं लड्डू बनाने की प्रोसेस में। सबसे पहले मैंने कढ़ाई में मखाने डाल के ड्राई रोस्ट कर लिया है। उसी कढ़ाई में मैंने डाला है दो बड़े चम्मच घी और इसमें मैंने डाली है एक बड़ी कटोरी हल्दी। ग्रेट की हुई हल्दी को भूनना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि पहले ये तले पे चिपक जाती है तो हम लोग सोचते हैं कि ये दिक्कत करेगी, लेकिन लो फ्लेम पे इसे लगातार चलाती रहिए, खुरच के ये तला बहुत जल्दी छोड़ देती है। हल्दी को भूनना बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि कई बार हल्दी भूनने में हम गलती कर देते हैं और लड्डू खराब हो जाते हैं। जब आपकी हल्दी इस तरह से इकट्ठी सारी जगह घूम रही है कढ़ाई में तो ये हल्दी कच्ची है और इसका हल्का कलर भी गोल्डन गोल्डन सा नहीं हुआ है। पीली पीली हल्दी होगी तो वो कच्ची रहेगी। अब हल्दी जो है कढ़ाई में बिखर रही है लेकिन अभी भी अच्छे से नहीं भुनी है। कई बार हम यहाँ गलती करते हैं कि हल्दी भुन गई है और हम इसे बांध लेते हैं, लेकिन अभी भी हल्दी भुनने में हमें दो से तीन मिनट और लगेंगे। इस समय देखिए हल्दी को मैं कढ़ाई में घुमा रही हूँ तो ये ऑलमोस्ट बिखरी बिखरी सी लग रही है। कलर इसका थोड़ा सा लाल हो गया है, यानी कि हल्दी भुन गई है। डार्क ब्राउन सा कलर दिख रहा है। यहाँ हल्दी लगभग भुन चुकी है। एक मिनट में इसे और पकाऊँगी क्योंकि जब आपकी हल्दी कढ़ाई में अच्छी तरह से घूमने लगे तब आपको समझ जाना है कि हल्दी अच्छी तरह भुन गई है। ये देखिए कढ़ाई में कैसे घूम रही है हल्दी। अब ये हल्दी फाइनली भुन चुकी है। हल्दी भूनना बहुत ज़रूरी है। अगर आपकी हल्दी भूनने में दिक्कत हुई तो लड्डू अच्छे बिल्कुल भी नहीं बनेंगे। हल्दी भूनने के बाद चलिए अब भूनते हैं आटा। यहाँ पे मैंने लिया है दो बड़े चम्मच घी और इसमें मैं डाल रही हूँ गेहूँ का आटा। आप चाहें तो डेढ़ कटोरी गेहूँ का आटा डालिए। मैंने यहाँ पे एक कटोरी गेहूँ का आटा और साथ में आधी कटोरी के करीब मैंने यहाँ पे बेसन लिया है। इसे मैं लगातार चलाते हुए थोड़ा थोड़ा घी डालते हुए भून लीजिए। जैसे आप अक्सर लड्डू बनाने के लिए घी में आटा भूनते हैं ना, बस वैसे ही भूनना है। मैंने इसमें बेसन मिला दिया है। लगातार चलाते हुए मैं इसे भून रही हूँ। थोड़ा थोड़ा घी मैं ऐड करती जा रही हूँ। इससे ये थोड़ी देर बाद ही भून के अच्छा तैयार हो जाएगा।
लगभग पाँच से सात मिनट बाद ये देखिए आटा इस तरह से भुन के तैयार हो गया है। अब इसमें मैंने एक बड़ा चम्मच घी और डाला है और अब इसमें मैं डालूँगी गोंद। गोंद का फ़ायदा ये है कि मैं इसे यहीं पे भून रही हूँ, अलग से मैं इसे फ्राई नहीं कर रही हूँ, वो मुझे बड़ा झंझट वाला काम लगता है। गोंद के बारीक बारीक टुकड़े कर लीजिए और इसी समय आटे में डाल दीजिए। आटा और घी बहुत गर्म है तो एकदम से गोंद फूल के खिल जाता है। मुझे ये स्टेप बहुत अच्छा लगता है, ये मैंने अपनी ताई जी से सीखा था। आप भी गोंद को इस तरह भूनिए तो गोंद ज़्यादा क्रिस्पी भूनता है क्योंकि आटे के साथ होने की वजह से वो जलता नहीं है। लगातार चलाते हुए भूनिए, ये देखिए गोंद कितना खिल गया है, फूल गया है और जलने की भी कोई टेंशन नहीं। अब मैंने इसमें डाला है दो बड़े चम्मच कमरकस। कमरकस के फ़ायदे सर्दियों में बहुत होते हैं। कमरकस आपकी हड्डियों के कसाव को लाता है। कमरकस जैसा कि नाम से ही मशहूर है, ये कमर के दर्द को बहुत आराम देता है और भी कई हड्डियों से जुड़ी हुई बीमारियों को दूर करने में ये हेल्प करता है। इसके बाद मैंने इसमें डाला है एक बड़ा कटोरी भर के मैंने इसमें कद्दूकस किया हुआ नारियल जो होता है, बुरादा जो होता है वो डाला है मैंने और साथ ही मैंने यहाँ डाल दिया है जो पिसे हुए बादाम और सौंफ का पाउडर मैंने रखा था उसे। सारी चीज़ों को अच्छी तरह मिला देंगे। कढ़ाई मैंने अभी गैस पे ही रखी हुई है और लो फ्लेम पे मैं ये सब कर रही हूँ। अब मैंने इसमें डालना है मखाने का पाउडर जो हमने पीस के रखा था, इसे मिक्स करके सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला लेंगे। सारी चीज़ें मिलाने के बाद कढ़ाई को मैंने नीचे उतार लिया है। अब इसे नीचे उतार के इसमें डालेंगे हम अपनी हल्दी। इन हल्दियों के लड्डू का फ़ायदा ये है कि आपके जॉइंट्स में होने वाली मैक्सिमम प्रॉब्लम को यह हड्डियों की जितनी भी कमज़ोरी है उसे दूर करने में आपको हेल्प करेगी। ये देखिए हमारी हल्दी कितनी अच्छी भुनी है, हाथों से बुरबुरी क्रिस्प हो रही है, इसका मतलब हल्दी अब बहुत बढ़िया भुनी हुई है। लास्ट में हम कढ़ाई में डालेंगे एक बड़ा चम्मच घी, इसमें मैं डाल रही हूँ डेढ़ कटोरी के करीब गुड़। जितना आपका आटे और बेसन का कॉम्बिनेशन है उतना ही आपको गुड़ लेना है, ये काफ़ी मीठा हो जाता है। गुड़ को लगातार चलाते रहिए, एक चम्मच पानी ऐड कर देने से ये जलेगा नहीं और जल्दी भुन, जल्दी से घुल जाएगा। यहाँ चाशनी नहीं बना रही हूँ मैं, सिर्फ मुझे गुड़ घोलना है। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच सौंठ पाउडर। सौंठ पाउडर डालने से गुड़ में खुशबू बहुत अच्छी आती है और हमने घी डाला है, उससे भी ये बहुत टेस्टी बन के तैयार होते हैं। मिक्स कर लीजिए सारी चीज़ों को, मिलाते रहिए इसे। लगभग दो से ढाई मिनट में आपका गुड़ मेल्ट हो जाएगा और ये सारी चीज़ें मिलने के बाद हम इसे मिक्स कर देंगे अपने मिक्सचर में। मिक्सचर में मैं डाल रही हूँ इसे, ये थोड़ा गर्म था तो मैं इसे रिकॉर्ड नहीं कर पाई। ये देखिए सारी चीज़ें मिला दी हैं मैंने। इसमें मैंने हल्दी, गुड़, आटा और ड्राई फ्रूट का पाउडर मिला दिया है। ये देखिए इसे बंध रहा है। लड्डू बांध कर तैयार कर लीजिए, इजीली बन जाते हैं। तैयार हैं हमारे लड्डू, जो एक ही ना सिर्फ मिठाई है बल्कि बहुत बढ़िया सर्दियों की एक दवाई है जो आपकी हड्डियों से रिलेटेड प्रॉब्लम को दूर करेगी ही, आपके शरीर में गर्माहट भी रखेगी, सर्दियों में आपको ताकत भी देगी। लड्डुओं को स्टोर करके रख लीजिए। ये लड्डू लगभग डेढ़ से दो महीने तक बिल्कुल ख़राब नहीं होते हैं। वैसे ये लड्डू लगभग एक महीने में यूज़ हो जाते हैं, लेकिन अगर आप घर में खाने वाले कम लोग हैं तो ये दो महीने तक भी ख़राब नहीं होंगे।
बनाइए इस टेस्टी रेसिपी को और अपनी हेल्थ को सुधारिए। कैसी लगी रेसिपी मुझे ज़रूर बताइए। आपके कोई queries हो तो मुझे कमेंट्स कीजिएगा। मैं इन लड्डुओं को स्टोर कर रही हूँ स्टील के बड़े डिब्बे में। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते और बहुत ही बढ़िया टेस्टी लड्डू बनकर तैयार हो गए हैं। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और अपना ख्याल रखें। Bye bye, take care.